नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel B C S basic physics में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा बारह जो NCERT की पाठ्य पुस्तक है उसके सेवेंथ चैप्टर प्रत्यावर्ती धारा का एक टॉपिक लेकर चल रहे हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है LCR परिपथ का गणितीय विश्लेषण। विद्यार्थियों, हम आपको याद दिला दें कि इससे ठीक जो पहले का वीडियो है उसमें हमने LCR परिपथ के बारे में संपूर्ण अध्ययन किया था। देखिए, लास्ट वीडियो में लास्ट टॉपिक में हमने LCR परिपथ में प्रत्यावर्ती धारा का तात्क्षणिक मान, शिखर मान, कलांतर, फेजर ग्राफ सब कुछ देखा था और जिस विधि के द्वारा उसको देखा गया था वो था फेजर ग्राफ द्वारा, फेजर विधि द्वारा। और आज के इस वीडियो में भी हम LCR परिपथ का ही विश्लेषण करेंगे, बट यहां पर गणितीय सूत्र फॉर्मूलों पर आधारित विधि का हम प्रयोग करने वाले हैं। विद्यार्थियों, इस टॉपिक का हमने इसीलिए नाम दिया है कि LCR परिपथ का गणितीय विश्लेषण, मैथमेटिकल एनालिसिस करके हम LCR परिपथ में धारा का तात्क्षणिक मान, शिखर मान, कलांतर, ये सब कुछ यहां पर भी हम फाइंड आउट करने वाले हैं। विद्यार्थियों, LCR परिपथ का मैं परिपथ चित्र यहां पर बनाऊंगा, फिर उसमें हम गणितीय रूप, गणित मैथमेटिकल फॉर्मूलों का प्रयोग करते हुए धारा का तात्क्षणिक मान, शिखर मान, कलांतर, ये सब कुछ फाइंड आउट कर लेंगे। तो विद्यार्थियों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये हमारे पास में है एक LCR परिपथ, ये LCR परिपथ में एक कुंडली, ये संधारित्र और ये एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है। इन तीनों को हमने एक प्रत्यावर्ती वोल्टता स्रोत से कनेक्ट कर दिया है। ये जो प्रत्यावर्ती वोल्टता स्रोत है V बराबर V M sine omega T के रूप में प्रत्यावर्ती वोल्टता लगी हुई है। इस कुंडली की जो प्रेरकत्व है वो L, संधारित्र की धारिता C और प्रतिरोध कैपिटल R यहां पर लगा हुआ है। विद्यार्थियों, ये जो समीकरण एक है वो प्रत्यावर्ती वोल्टता स्रोत को बता रही है, प्रत्यावर्ती वोल्टता स्रोत के तात्क्षणिक मान को रिप्रेजेंट कर रही है, जहां पर Vm उस प्रत्यावर्ती वोल्टता का शिखर मान, ओमेगा टी उसका कलाकोण होता है। क्लियर? अब देखिए कि जो कुंडली है उसके सिरों पर विभवांतर, कुंडली के सिरों पर विभवांतर, सिरों पर विभवांतर, विद्यार्थियों कुंडली के सिरों पर जो विभवांतर है उसको हम V L से पुट कर रहे हैं, जो कि minus L D I by D T के बराबर होता है। फिर संधारित्र के सिरों पर संधारित्र के सिरों पर विभवांतर, संधारित्र के सिरों पर जो विभवांतर है उसको हम V C से पुट कर रहे हैं, जो कि Q upon में C के बराबर होगा। क्लियर? ये हम पहले पढ़ चुके हैं दोनों ही फॉर्मूले। अब हम बात करेंगे प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर, प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर, प्रतिरोध के सिरों पर जो विभवांतर है उसको हम V R से पुट कर रहे हैं, जो कि I into are के बराबर होता है। इसको मैं देता हूं इक्वेशन नंबर दो। अब देखिए, ये जो हमें परिपथ दे रखा है, जो हमने परिपथ लिया है, इसमें एक कुंडली, संधारित्र और प्रतिरोध एक प्रत्यावर्ती वोल्टेज स्रोत से कनेक्टेड है। तो इसके सिरों पर जो वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है वो है V L, V L. इसके सिरों पर जो वोल्टेज ड्रॉप है वो है V C, और इसके सिरों पर जो वोल्टेज ड्रॉप है वो है V R. Then यहां पर इस सर्किट में हम किरचॉफ का दूसरा नियम अप्लाई कर देंगे। किरचॉफ का जो दूसरा नियम है वो हमें यह कहता है कि किसी बंद परिपथ में विभव पतनों का योग शून्य होता है, या आरोपित जो विभव पतन है अलग अलग अवयवों पर विभव पतनों के बराबर होता है। तो यहां पर मैं यह पुट कर रहा हूं किरचॉफ के नियम से, किरचॉफ के नियम से। किरचॉफ का नियम हमें क्या कहता है कि कुंडली के सिरों पर विभव पतन का परिमाण, संधारित्र के सिरों पर विभव पतन का परिमाण तथा प्रतिरोध के सिरों पर विभव पतन का परिमाण, इन तीनों का जो योग है वो आरोपित विभव के बराबर होगा। इसको मैं देता हूं इक्वेशन नंबर तीन। इस इक्वेशन नंबर तीन में समीकरण एक और दो को उठाकर हम पुट कर देंगे। Then हमें क्या मिल जाएगा, समीकरण एक व दो को समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन में रखने पर इक्वेशन नंबर एक और दो को हम समीकरण तीन में पुट कर दें तो हमें क्या प्राप्त होगा। देखिए, V of L का मोड है हमारे पास में आ गया L D I by D T. फिर V of C, मैं पहले we are की वैल्यू पुट कर देता हूं जो कि I into are के बराबर है। फिर प्लस में V C की जो वैल्यू है वो है Q upon में C, बराबर बराबर में है V, जिसका मान है V M sine omega t, V M sine omega t, ये हमें प्राप्त हो चुका है। क्लियर। अब देखिए विद्यार्थियों, ये जो धारा I है इसे हम क्या लिख सकते हैं? धारा होती है आवेश प्रवाह की दर, धारा होती है आवेश प्रवाह की दर। Then यहां से हम क्या पुट कर देंगे, di upon D T को हम क्या लिख सकते हैं, I की जो वैल्यू है वो है dq by D T, then इसे हम d two q by D T square put कर सकते हैं। देखिए इसका मतलब है कि Q के रेस्पेक्ट, T के रेस्पेक्ट Q का अवकलन यह है I, तो इस I के स्थान पर dq upon D T हमने पुट कर दिया। इसका मतलब हो गया Q के रेस्पेक्ट हम T, T के रेस्पेक्ट Q का एक बार अवकलन कर रहे हैं, फिर इस d by D T का मतलब है इस राशि का हम t के रेस्पेक्ट फिर से अवकलन कर रहे हैं। और देखो डी टू क्यू, इसको बोलने का तरीका समझेंगे, डी टू बोलेंगे, इसको स्क्वायर बोलेंगे। डी टू का मतलब है इसका दो बार अवकलन हो रहा है, और किसके रेस्पेक्ट हो रहा है, टी स्क्वायर, इसका मतलब दोनों ही बार टी के रेस्पेक्ट हो रहा है। क्लियर। तो d two q by D T square हम आई को पुट कर देंगे, sorry d I by D T को पुट कर देंगे, तो यहां से ये दोनों अलग अलग हैं। क्लियर। अब आई और इनकी दोनों की वैल्यू मैं यहां पर पुट कर देता हूं, तो L d I by D T को हम क्या लिख दें, d two q by D T square, फिर आई की जगह हम क्या रख दें, d Q by D T हम पुट कर दें, फिर प्लस में Q by C बराबर है हमारे पास में V M sine omega t. तो L d two q by D T square plus R d Q by D T plus Q by C equal to V M sine omega t हमें प्राप्त हो चुका है। अब देखिए ये जो इक्वेशन प्राप्त हुई है वो एक प्रणोदित अवमंदित दोलक के समीकरण के समतुल्य है, सिमिलर है। विद्यार्थियों ऐसी ही इक्वेशन हम कक्षा ग्यारह में भी पढ़ चुके हैं कि देखिए पहले तो हम बात करते हैं कि दोलक क्या होता है। दोलक का मतलब है कि यदि कोई पिंड अपनी माध्य स्थिति के इर्द गिर्द कंपन करता है तो उसको हम दोलक कहते हैं। सामान्य या व्यवहारिक रूप में जो दोलक होता है उसका जो आयाम है वो धीरे धीरे घटकर शून्य हो जाता है। तो देखिए एक आदर्श दोलक के आयाम की यदि हम बात करें तो उसका आयाम समय के रेस्पेक्ट नियत होता है। ये तो एक आदर्श दोलक के लिए मैंने आयाम और समय के बीच में ग्राफ दिखाया है।
जबकि जो व्यवहारिक दोलक होता है उसका आयाम धीरे धीरे घटकर शून्य हो जाता है। इस प्रकार के हम दोलक को अवमंदित दोलक कहते हैं। एक अवमंदन बल काम करता है, तत्पश्चात इसका आयाम घटता हुआ शून्य हो जाता है। क्लियर? जैसे हम किसी पिंडोलक को यदि छोड़ दें तो वो दोलन गति करता रहेगा और तत्पश्चात धीरे धीरे उसका आयाम घटता हुआ शून्य हो जाएगा। वो एक अवमंदित दोलक का उदाहरण होता है। क्लियर? अब देखिए, यदि उससे दोलक का आयाम जितना कम होता है उतना ही एक आवर्ती बल लगा दें तो जो आयाम है वो नियत बना रहेगा। बाहर से एक बल आरोपित कर दिया जाता है जिसके पश्चात जो दोलक है उसका आयाम नियत बना रहता है। तो उस स्थिति में उसको हम कहेंगे प्रणोदित दोलक। प्रणोदित दोलक का मतलब बाहर से बल लगाया जा रहा है। और ये जो इक्वेशन हमें प्राप्त हुई है, जिसको हम इक्वेशन नंबर चार कह दें, एक प्रणोदित दोलक के समीकरण को व्यक्त करती है। ये एक बाह्य प्रणोदित बल है और इस यहाँ पर क्यू दोलन गति कर रहा है। तो देखिए, इस प्रकार की यदि कोई इक्वेशन होती है तो उसका जो सॉल्यूशन है, इसका जो हल है, वो हम किस प्रकार से लिख सकते हैं वो देख लीजिए आप लोग। विद्यार्थियों, ये जो इक्वेशन हमें प्राप्त हुई है, इस इक्वेशन का जो हल है, सॉल्यूशन है, वो हम इस तरीके से लिख सकते हैं। जैसे ये हमारे पास में इक्वेशन नंबर चार आ चुकी है। इस इक्वेशन का उपरोक्त समीकरण, ये जो उपरोक्त समीकरण है वो एक प्रणोदित दोलक के समीकरण के समतुल्य है। उपरोक्त समीकरण एक प्रणोदित दोलक के समीकरण के समतुल्य है, समतुल्य है जिसमें आवेश जिसमें आवेश दोलन गति कर रहा है, दोलन गति कर रहा है। इसमें जो आवेश है वो दोलन गति कर रहा है। अब यदि इस प्रकार की कोई इक्वेशन होती है तो उस इक्वेशन का जो हल है वो निम्न प्रकार से होगा। ये हम हल किस सीधा ही पुट करें, ये कक्षा ग्यारह में हम पढ़ चुके हैं इसलिए इसका हल सीधा ही लिखा जा रहा है। देखिए विद्यार्थियों, मैंने समीकरण चार को रखा है, बाकी सारी राशियों को यहां से हटा दिया है, बोर्ड को साफ कर दिया है। ये जो समीकरण चार है वो एक अवमंदित प्रणोदित दोलन गति का समीकरण है, जिसका हल किस तरीके से लिखा जा सकता है। समीकरण चार का हल, समीकरण चार का जो हल है वो कक्षा ग्यारह में हम पढ़ चुके हैं, उसी तरीके से सिमिलर तरीके से पुट किया जा रहा है। Q बराबर Q M sine omega t plus theta, ये समीकरण चार का हल हम इस तरीके से लिख सकते हैं। इसे मैं देता हूं इक्वेशन नंबर पांच। अब देखिए ये जो समीकरण पांच है इसको हम एक बार डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। एक बार डिफ्रेंशिएट करने पर हमें धारा I प्राप्त हो जाएगी जो कि dq by D T के बराबर है। यहां से Q M sine omega t plus theta ये हमारे पास में है। जब इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें क्या मिलने वाला है, देखिए साइन ओमेगा टी का हो जाएगा cos omega t plus theta, omega t plus theta का करेंगे तो हमारे पास में आ गया ओमेगा, जो कि अवकलन करके इससे गुणा कर देंगे। क्लियर। अब हम इसका दोबारा डिफ्रेंसिएशन कर रहे हैं di by D T, इसको हम दोबारा जब डिफ्रेंसिएशन किया जाएगा तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, Q M omega cos omega t plus theta, ये आ गया हमारे पास में di by D T बराबर, यहां से देखिए Q M into omega, ये तो पढ़ा ही है। फिर इस cos omega t plus theta का यदि हम डिफरेंशिएशन करें तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, minus sine omega t plus theta. अब इस ओमेगा टी प्लस थीटा का हम डिफरेंशिएशन करेंगे तो वो आ जाएगा ओमेगा, जो कि इससे गुणा कर देंगे तो क्यू एम ओमेगा स्क्वायर आ जाएगा। क्लियर। ये हमारे पास में d I by D T, I मतलब d Q by D T, इन सब की वैल्यू प्राप्त हो चुकी है। अब इन सब का मान है, ये हमारे पास में समीकरण पांच, ये समीकरण इसको देता हूं मैं छह, इसको हमने दे दिया समीकरण छह, इसको मैं देता हूं समीकरण छह, जो कि d Q by D T की वैल्यू भी है। ये क्या है एक्चुअल में, आई क्या है d Q by D T, और इसको मैं देता हूं समीकरण सात। समीकरण पांच, छह और सात को हम समीकरण चार में पुट कर देते हैं तो हमें क्या मिलेगा, समीकरण पांच, छह व सात को समीकरण चार में रखने पर, समीकरण चार में रखने पर क्या मिलेगा, देखिए समीकरण चार में रखने पर विद्यार्थियों ये हमारे पास में है समीकरण चार, इसके अंदर हम इन सब की वैल्यू पुट कर देंगे। तो देखिए मैं यहां पर इसकी वैल्यू पुट कर रहा हूं, चलिए यहां से स्टार्ट कर रहा हूं। L d two Q by d t square, इसकी वैल्यू हमारे पास में ये रही। देखिए ये d I by D T है, यही क्या है d two Q by d t square, ये हमारे पास में है d Q by d t. Clear. तो L पड़ा ही है, ये है d two Q by d t square, जिसकी वैल्यू मैं पुट कर देता हूं। ये है वैल्यू माइनस में Q M into omega square गुणा में हमारे पास में है sine omega t plus theta. Clear. फिर दूसरी जो वैल्यू है वो हमारे पास में है R d Q by d t, तो प्लस में मैंने यहां पर ये are put कर दिया, d Q by d t ये रहा, जो कि क्या है Q M into omega cos omega t plus theta. Clear. फिर है क्यू बाई सी, तो प्लस में वन अपॉन सी है ही, क्योंकि जो वैल्यू है वो ये रही Q M sine omega t plus theta, और ये सब कुछ बराबर चल रहा है V M sine omega t के। ये हमने सबकी वैल्यू समीकरण चार में पुट की है, V M sine omega t ये हमें मिल चुका है। विद्यार्थी यहां तक आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए। ये मैंने समीकरण चार को यहां से हटा दिया है। क्लियर। अब देखिए जो राशियां कॉमन आ रही है उनको हम कॉमन ले लेते हैं। यहां से sine omega t plus theta इन दोनों टर्म्स में से कॉमन आ रहा है। क्यू एम ओमेगा भी हम यहां से इन सभी पदों में से कॉमन ले लेंगे। Then यहां पर हमें क्या मिलेगा, देखिए क्यू एम ओमेगा हमने कॉमन ले लिया, तो उस पद में से यदि हम क्यू एम ओमेगा कॉमन ले लेते हैं, then यहां पर R cos omega t plus theta बच जाएगा। क्लियर। फिर प्लस में देखिए क्यू एम ओमेगा यहां से कॉमन आ गया, यहां से क्यू एम ओमेगा जब हम कॉमन ले लेंगे, देखो क्यू एम तो कॉमन आ गया, यहां पर ओमेगा ऊपर गुणा कर देते हैं, ओमेगा नीचे गुणा कर देते हैं, तो यहां पर बच गया हमारे पास में वन अपॉन में ओमेगा सी। क्लियर। और यहां पर क्यू एम ओमेगा कॉमन ले लिया तो एक ओमेगा बच गया, एक एल बच गया, और ये माइनस में बच गया। क्लियर। और इनके दोनों के ही मल्टीपल में ये है sine omega t plus theta. Clear. और ये सब कुछ बराबर चल रहा है V M sine omega t के। यहां तक आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए। विद्यार्थी ये समझ में आ गया क्या? मैंने यहां पर क्यू एम ओमेगा कॉमन ले लिया, और यहां से जब क्यू एम ओमेगा कॉमन आ गया तो R cos cos omega t plus theta, ये ये रह गया यहां से, तो यहां तक समझ में आ जाना चाहिए। अब देखिए कि ये दोनों में से, इन दोनों में से एक तो sine omega t plus theta ये कॉमन आ गया, एक हम इन दोनों में से क्यू एम ओमेगा कॉमन ले रहे हैं, तो यहां से क्यू एम ओमेगा कॉमन लिया, वो तो बाहर ले लिया हमने, तीनों में से ही पदों में से, इस पद में से, इस पद में से, इस पद में से क्यू एम ओमेगा तो तीनों में से ही लिया। क्लियर। इन दोनों में से हम sine omega t plus theta भी कॉमन लिया, तो यहां पर तो क्या रह गया, क्यू एम ओमेगा कॉमन आ गया तो माइनस में ओमेगा इंटू एल, तो ये माइनस में ओमेगा इंटू एल रह गया। यहां पर देखिए क्यू एम इंटू ओमेगा, मैं देखो एक बार ओमेगा ऊपर नीचे गुणा कर देता हूं, ये ऊपर क्यू एम इंटू ओमेगा ये तो बाहर आ गया, यहां पर क्या रह गया, वन अपॉन में ओमेगा सी रह गया। ठीक है, तो इसलिए ये वन अपॉन ओमेगा सी आया। इतना आप लोगों को समझ में आ गया विद्यार्थियों, समझ में आ गया होगा। अब देखिए Q M omega R cos omega t plus theta plus, इसे हम लिख दें, ये हो गया हमारे पास में अक्ष सी, ये हो गया अक्ष एल। विद्यार्थियों ये तो आप लोग जानते ही हैं, sine omega t plus theta, और ये सब कुछ बराबर चल रहा है V M sine omega t के। क्लियर। अब देखिए इस इक्वेशन को हम z से, इसकी जो लेफ्ट हैंड साइड है उसको z से हमने गुणा कर दिया, z से भाग लगा दिया। देखो जो हम कर रहे हैं ये गणितीय विधि का प्रयोग कर रहे हैं, इसको एक नए रूप में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो z से मैंने ऊपर नीचे गुणा कर दिया, कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। Then यहां पर हमें क्या मिलेगा, देखिए विद्यार्थियों, क्यू एम ओमेगा जेड, ये जो राशि है आर अपॉन में जेड, इसको हम कोस फाई के इक्वल कंसीडर कर लेंगे। ये हमने मान लिया आर अपॉन में जेड बराबर, ये हमने मान लिया है कोस फाई के बराबर। हमने इसको किसके इक्वल कंसीडर कर लिया है विद्यार्थियों, कोस फाई के इक्वल कंसीडर कर लिया है। और ये जो राशि है अक्ष सी माइनस अक्ष एल बटे में जेड, इसको हम साइन फाई के इक्वल मान लेंगे। ये दोनों ही हमने क्या किया है, माना है, इन दोनों को ही हमने कंसिडर कर लिया, मान लिया। क्लियर। अब देखिए क्यू एम ओमेगा जेड यहां पर कॉमन आ गया, आर अपॉन में जेड को हमने कोस फाई माना, इसको हमने क्या माना, कोस फाई। Then यहां से cos omega t plus theta तो पड़ा ही है, कोस फाई हमने इसको माना, वो मैंने यहां पर रख दिया है। क्लियर। देखो यहां पर ये साइन Omega t plus theta तो पड़ा ही है, X C minus X L upon में जेड, इसको हमने साइन फाई माना है। क्या माना है? साइन फाई, जो कि बराबर चल रहा है V M sine omega t के। विद्यार्थियों ये इक्वेशन समझ में आ जानी चाहिए। अब इसमें हमने नई चीजें कंसीडर कर ली, ये फाई हमने दोनों ही पदों में मान लिया, तो इस फाई को हमें ज्ञात करना, ये फाई क्या है इसकी वैल्यू भी हमें ज्ञात करनी है। वैसे हमने फाई लास्ट जो वीडियो लास्ट जो टॉपिक है उसमें देख लिया था, फाई दोनों धारा और वोल्टता के मध्य का कलांतर था, यहां पर भी वही है, चाहे तो आप ज्ञात कर सकते हैं। इसको मैं देता हूं इक्वेशन नंबर एट, इसे मैं देता हूं इक्वेशन नंबर नाइन और इसे हम दे देते हैं इक्वेशन नंबर दस। देखिए समीकरण दस भाग नौ से, दस के अंदर हम किसका भाग लगा दें, नौ का यदि भाग लगा दें, then हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, sine phi upon cos phi, sine phi upon cos phi। तो यहां पर क्या आएगा, X C minus X L, X C minus X L upon Z गुणा में cos phi की वैल्यू कितनी है, आर अपॉन में जेड, आर अपॉन में जेड, जेड से जेड कैंसिल हो गया, X C minus X L upon में आर आ गया। Then यहां से साइन फाई अपॉन है cos phi, ये आ गया tan phi, tan phi equal to आ गया है X C minus X L upon में R, X C minus X L upon में आर, ये है एक्स सी, ये है एक्स एल। क्लियर। देखिए विद्यार्थी यहां से फाई बराबर हमारे पास में आ चुका है tan inverse X C minus X L बट्टे में आर। वैसे मैं यहां पर दोबारा इसको पुट कर दूंगा, यहां तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समीकरण आठ तक आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए। क्लियर। समीकरण आठ को हम क्या लिख सकते हैं वो देखिए। देखिए समीकरण आठ को एक बार देखिए, वैसे ही यहां से नीचे से दिखाई नहीं दे रहा है, मुझे पता है दिख गया है, बट समीकरण आठ को देखिए एक बार। क्यू एम ओमेगा जेड, ये जो ब्रैकेट वाली राशि है ये है cos A cos B plus sine A sine B वाला फॉर्मूला है, जो कि cos A minus B का सूत्र है, फॉर्मूला है। तो यहां पर देखिए ये क्या हो जाएगा, cos A, ए की जगह तो है omega t plus theta minus phi, ये आ गया हमारे पास में। ये जो ब्रैकेट है इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, जो कि V M sine omega t के बराबर चल ही रहा है। क्लियर। अब देखिए उपरोक्त समीकरण में हम लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड की तुलना करेंगे। लेफ्ट हैंड साइड व आर एच एस की तुलना करने पर यदि हम इनका कंपैरिजन करें तो हमें क्या प्राप्त होगा। देखिए यहां से ये जो वी एम है वो हमें मिल चुका है क्यू एम ओमेगा जेड के बराबर, तथा ये जो थीटा प्लस फाई है, थीटा माइनस फाई है, जो कि माइनस पाई बाई टू के इक्वल होगा, क्योंकि यहां पर minus pi by two put करेंगे तो cos minus omega t minus pi by two वो साइन ओमेगा टी में कन्वर्ट हो जाएगा विद्यार्थियों। तो यहां से आप देखेंगे इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, वी एम बराबर I am into Z. तो हमें क्या मिल गया यहां से, I am बराबर आ गया है Q M into omega, Q M into omega. ये हम जो I बराबर D Q upon D T है उसके उस इक्वेशन में भी हमें क्यू एम ओमेगा ही प्राप्त हुआ था। क्लियर। अब देखिए यदि हम तुलना कर ली तो हमारे पास में I am की वैल्यू आ चुकी है, फाई की वैल्यू एक बार फिर से देख लीजिए, समीकरण नौ और दस से, समीकरण दस में हम भाग लगा दें नौ का, तो फाई की वैल्यू भी यहां से निकल जाएगी। तो sine phi upon cos phi बराबर साइन फाई की वैल्यू है एक्स सी माइनस एक्स एल बट्टे में जेड, और ये है आर अपॉन में जेड, जेड से जेड कैंसिल हो गया, एक्स सी माइनस एक्स एल बट्टे में ये आ गया आर। क्लियर। ये है टेन फाई के बराबर, टेन फाई बराबर आ गया है एक्स सी माइनस एक्स एल बट्टे में आर। तो यहां से फाई बराबर टेन इनवर्स, क्या आपकी बार भी दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, एक बार बता दीजिए आप लोग। X C minus X L upon capital R, capital R, ये हमें फाई का मान मिल चुका है, फाई की वैल्यू प्राप्त हो चुकी है, फाई मिल चुका, I am मिल चुका। तो हम अब हम आई की बात करते हैं, आई की बात करते हैं। तो देखिए विद्यार्थियों, आई का जो फॉर्मूला था वो क्या था, आई बराबर था D Q upon D T, और हमें प्राप्त हुआ था Q M into omega cos omega t plus theta, cos omega t plus theta.
हमें यहां से थीटा की वैल्यू निकालनी है। थीटा की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, minus pi by two plus phi, minus pi by two plus phi आ जाएगा। क्लियर। Then यहां से क्या मिल जाएगा, I बराबर क्यू एम इंटू ओमेगा, इसके स्थान पर हम I am put कर सकते हैं। ये रहा हमारे पास में, ये रहा क्यू एम इंटू ओमेगा की जगह हम क्या लिख देंगे, I am लिख देंगे, और यहां पर ओमेगा टी। अब इस थीटा के स्थान पर हम minus pi by two plus phi लिख सकते हैं, जिसे हम I M sine omega t plus phi put कर देंगे। ओमेगा टी प्लस फाई हमारे पास में आ जाएगा विद्यार्थियों। क्लियर। अब देखिए ये आ चुका है हमारे पास में प्रत्यावर्ती धारा का तात्क्षणिक मान। ये क्या है, तात्क्षणिक मान है विद्यार्थियों। देखो हमने प्रत्यावर्ती धारा का तात्क्षणिक मान निकाल लिया है, इसके साथ में हमने शिखर मान I am बराबर क्यू एम ओमेगा भी निकाल लिया है, जो कि किस तरीके से लिखा जा सकता है, वी एम अपॉन में जेड भी लिखा जा सकता है, वी एम अपॉन जेड भी लिखा जा सकता है। इसको वी एम अपॉन में जेड के रूप में भी इसे पुट कर सकते हैं, लिख सकते हैं। विद्यार्थी ये जो जेड है वो एक्चुअल में प्रतिबाधा है। जेड यहां पर हमारे पास में क्या है, प्रतिबाधा है विद्यार्थियों। अब देखिए इस प्रतिबाधा, इस जेड की वैल्यू हम समीकरण नौ और दस की सहायता से ज्ञात कर सकते हैं। देखिए कैसे ज्ञात करेंगे आप लोग। मैं यहां से क्या लिख दूं इसको, R बराबर हमारे पास में आ गया है Z cos phi, और यहां से अक्ष C minus अक्ष L बराबर आ गया है Z sin phi. अब हम इन दोनों ही फॉर्मूलों की सहायता से इस Z की वैल्यू भी फाइंड आउट कर लेंगे। देखिए हम समीकरण नौ और दस की सहायता से फाई निकाल चुके हैं, I am निकाल चुके हैं। I am को वी एम अपॉन जेड की फॉर्म में भी लिख सकते हैं। अब इस जेड की वैल्यू भी हम यहां से निकालेंगे। कैसे निकालेंगे विद्यार्थियों, देखिए थोड़ा सा दिमाग लगाइए। यदि हम इन दोनों समीकरणों का वर्ग करके जोड़ दें, इन दोनों को वर्ग करके जोड़ेंगे तो इधर से तो क्या आ गया आर स्क्वायर, इधर आ गया हमारे पास में अक्ष सी माइनस अक्ष एल का स्क्वायर बराबर ये आ गया Z square cos square phi plus Z square Sine square phi. Clear. इन दोनों में से हम जेड स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं, तो ये रह गया हमारे पास में sine square phi plus cos square phi. यहां से साइन स्क्वायर फाई रह गया, यहां से कोस स्क्वायर फाई रह गया। क्लियर। ये क्या है हमारे पास में आर स्क्वायर, ये हमारे पास में है x C minus x L का होल स्क्वायर। ये ब्रैकेट हो गया वन, then Z square बराबर हमें क्या मिल रहा है R square plus x C minus x L का होल स्क्वायर, और यहां से जेड बराबर मिल गया है R square plus x C minus x L का होल स्क्वायर का रूट। विद्यार्थी ये आ गया है हमारे पास में इसका फाइनल आंसर, लास्ट रिजल्ट आ चुका है। तो दोस्तों ये है प्रतिबाधा। तो इस गणितीय विश्लेषण में हमने प्रत्यावर्ती धारा का तात्क्षणिक मान, प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान, प्रत्यावर्ती धारा और वोल्टता में कलांतर, क्योंकि प्रत्यावर्ती जो वोल्टता है वो होती है V M sine omega T, जबकि धारा है omega T plus phi. Then दोनों के मध्य जो कलांतर है वो फाई का कलांतर होगा, जिसकी value tan inverse X C minus X L upon में आर के इक्वल होगी। और यहां पर हमने प्रतिबाधा का भी फॉर्मूला देख लिया, R square plus X C minus X L square के रूट के इक्वल होता है। तो हमने संपूर्ण LCR परिपथ का यहां पर अध्ययन कर लिया है। मैथमेटिकल एनालिसिस के जरिए हमने LCR परिपथ का अध्ययन किया है। तो विद्यार्थियों हमने इससे पहले फेजर ग्राफ का प्रयोग करते हुए LCR परिपथ का अध्ययन किया, उसके समान ही सारे सूत्र प्राप्त होते हैं। धारा का तात्क्षणिक मान हो, धारा का शिखर मान हो, चाहे प्रतिबाधा हो चाहे कलांतर हो, फेजर विधि और गणितीय विधि दोनों से ही सेम मान प्राप्त होते हैं। अर्थात ये यहाँ पर हमने मैथमेटिकल एनालिसिस के जरिए LCR परिपथ का अध्ययन किया, ये भी सही है। इस तरीके से भी हम इनको समझ सकते हैं। विद्यार्थियों आज के लिए इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।